हेलो दोस्तों आज मैं MP3 फाइल में लिरिक्स एड़ करना बताऊँगा उसके लिए हमें उस गाने का लिरिक्स कॉपी कर देना है कॉपी करके हमें एक टेक्स्ट फाइल बनाना है मैं अभी ऑफिस यूट यूज़ कर रहा हूं आप डब्ली पीएस ऑफिस भी यूज़ कर सकते हैं यह फिर और कोई भी कि इसे टी एक्सटी यह फिर टेक्स्ट फार्मेट में सेव करना हैं दियान रखे कि इसका नाम भी गाने के नाम से पूरा मैच करें गाने का नाम जो भी है वही इसका भी नाम होना चाहिए इसका लोकेशन उस गाने का फोल्डर के अंदर ही होना चाहिए मतलब अगर मेरा गाना म्यूजिक फोल्डर के अंदर है तो यह फाइल भी उसी फोल्डर के अंदर रहेगा सेफ करने के बाद उस फोल्डर को जाईएगा टेक्स्ट फोर्मेट को रीनेम करके हमें ल आर्सी फोर्मेट में लिखना है यानि हमें लिखना है ल आर्सी डॉट ल आर्सी सब स्मॉल रहेंगे अभी लिरिक्स आजाएगा